हाई डेवलपर्स, आपको पता है कि हमारी एप्लीकेशन का जो HTML और CSS के अंदर एप्लीकेशन बना रहे हैं उसके अंदर हमने फर्स्ट वाला पेज कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग मूव करेंगे सेकंड वाले पेज के ऊपर। सेकंड वाला पेज कौन सा रहेगा? शॉप के ऊपर जब क्लिक करेंगे ना तो एक हमारी कैटेगरी के प्रोडक्ट की लिस्टिंग आएगी। अब मान लीजिए आपको स्मार्टफोन सर्च करना है तो आपको दिखता है ना यहाँ पे स्मार्टफोन की सबकी लिस्टिंग आती है अमेजन, फ्लिपकार्ट या फिर जो भी आप ई कॉमर्स साइट यूज़ करते हो, उसी तरीके से लैपटॉप, शूज़, टी शर्ट जो भी आप सर्च करते हो तो उसकी पूरी की पूरी लिस्टिंग आ जाती है। वही लिस्टिंग हम लोग लेके आएंगे यहाँ पे। उसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन भी रहेंगे, शॉर्टिंग का ऑप्शन रहेगा, फिल्टर का ऑप्शन रहेगा। फिल्टर आप स्टार के बेस पे फिल्टर कर सकते हो, प्राइस के बेस के ऊपर, कलर वगैरह के ऊपर, काफ़ी सारे वहाँ पे फिल्टर भी आपको दिखेंगे। सो, उसके लिए हमें एक सबसे क्या क्या करना पड़ेगा, पहले तो हम लोग एक न्यू पेज बनाएंगे, हेडर और फुटर सेम रखेंगे और बाद में एक जो हमारी प्रोडक्ट लिस्टिंग के लिए आप या फिर कह सकते हो कि शॉप वाला हेडर एक बना देंगे। सो, आपको पता है कि सारे के सारे फीचर जो हम लोग न्यू पेज बनाने वाले हैं अभी प्रोडक्ट लिस्टिंग का, सारे के सारे फीचर एक ही पार्ट में तो आ नहीं सकते। सो, एक या दो पार्ट उसके और भी आएंगे। अभी हम लोग न्यू फाइल बनाएंगे और उसके अंदर हेडर फुटर सेम रखेंगे और उसका एक हेडर अलग से बनाएंगे, उस स्पेसिफिक पेज का हेडर भी हम लोग बनाएंगे। सो, हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसी जो हमारा index dot H T M L है इसकी मैं कॉपी बना लेता हूँ और इसका मैं यहाँ पे नाम चेंज कर देता हूँ। सो मैं यहाँ पे नाम करता हूँ shop dot H T M L, ठीक है। और अब मैं इसको ओपन भी कर देता हूँ, जहाँ पे हमारा index dot H T M L open हो रखा है ना, तो मैं यहाँ पे shop dot H T M L करता हूँ। बिल्कुल सेम है, आपको कोई भी फर्क नहीं दिख रहा। हेडर फुटर सेम रखेंगे, बाकी सारी की सारी चीज़ें हम लोग यहाँ से हटा देंगे। सो मैं आपके सामने ही हटा रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है, देखो हेडर वाली हेडर वाला पार्ट है ये हमें रखना है। सो बैनर वाला पार्ट है, इसको हम लोग यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। सो ये पार्ट आएगा यहाँ पे, इसको मैंने रिमूव कर दिया। आफ्टर that हमारे पास एक और रैपर आ गया है, इसको भी हम लोग रिमूव कर देंगे। ये हमारे फीचर्स वाले पार्ट हैं। आफ्टर that इसको भी हम लोग रिमूव कर सकते हैं। एक्चुअली हम लोग सारे पार्ट्स को ही रिमूव कर सकते हैं, बस हमें फूटर फूटर रखना है। सो मैं काफ़ी सारे चीज़ों को डायरेक्टली ही रिमूव कर देता हूँ। फूटर हमारा ये बच गया, ठीक है। सो हम इनको हमने रिमूव कर दिया। अब हम देखते हैं कि हमारे पास बचा क्या क्या है इस पेज के ऊपर। जैसे मैं रिफ्रेश करता हूँ तो मेरे पास हेडर एंड फूटर बच गया, थोड़ा यहाँ पे स्पेस बच गया, उसको हम एडजस्ट कर लेंगे। जैसे ही हमारे पास यहाँ पे आइटम्स आएंगे तो आप उसको प्लेस कर देंगे और ये फूटर नीचे आता रहेगा अपने आप, और यहाँ पे स्क्रॉल भी आ जाएगा, ठीक है। सो इसके लिए मैं भी एक हेडर बना देता हूँ। हेडर बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, पहले तो मैं इसको थोड़ा फॉर्मेट कर देता हूँ। फॉर्मेट करने के बाद में मैं यहाँ पे लिखूंगा एच, एक डिव लेता हूँ सबसे पहले, और डिव के अंदर मैं यहाँ पे एक क्लास दे दूंगा। क्लास का यहाँ पे नाम मैं रख सकता हूँ ShopHeader.
ठीक है। एंड स्टाइल के लिए हम लोग सेमी फाइल यूज़ करेंगे, अलग से हमें फाइल्स बनाने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज हमें वो भी अलग से इंक्लूड करनी पड़ेगी। और ये जो भी CSS लिखेंगे हम लोग, आपको ध्यान रखना है, तो मैंने रिस्पॉन्सिव के लिए बनाया था ना, उसके अंदर मत लिख देना, इससे बाहर लिखना। और अगर चाहो तो आप यहाँ पे भी लिख सकते हो शॉप फाइल स्टाइल, ऐसे अगर आप कमेंट भी लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। ऑलराइट, और इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक एच वन टैग ले लेते हैं। और यहाँ पे देखो हमारी कैटेगरी अभी तो स्टैटिक ही रहेगी ना, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ उसका नाम, लेट्स से वुमेन ड्रेस कलेक्शन, ठीक है। एंड आफ्टर दैट मैं यहाँ पे एक एच थ्री टैग भी ले लेता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ आवर शॉप और समथिंग। फॉर्मेट कर देंगे इसको। अभी के लिए आप देखोगे ना तो थोड़ा आपको अजीब दिखेगा यहाँ पे, बट इसको हम जैसे स्टाइल में अप्लाई करेंगे यहाँ पे सब कुछ ठीक हो जाएगा। सो स्टाइल अप्लाई करेंगे हम यहाँ पे। सो इसके अंदर मैं आ, सबसे पहले करता हूँ इसका बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर आप जो मर्जी चाहो रख सकते हो, बट मैं यहाँ पे प्रेफर करूँगा जो हमारा सिंक में चलता है, जैसे कि इसका फूटर वाला कलर है, लोग वही रख लेते हैं। सो फूटर कलर था हमारा hash E D F one F F. So अब अगर आप इसको चेक करना चाहो तो इसको चेक कर सकते हो, ये हमारा कलर आ गया, फाइन। सो अब हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर आ, सबसे पहले इसका टेक्स्ट होगा ना, उसको सेंटर करेंगे। अरे यहाँ पे क्यों कर रहे हैं हम लोग, एक्चुअली ये हमारी अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, क्योंकि आपको डायरेक्टली साथ साथ पता नहीं चलेगा किस वाली चीज़ से क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसका स्टाइल मैं यहाँ पे करता हूँ, ठीक है। सो ShopHeader आ गया और यहाँ पे मैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दूंगा। उसके बाद में आप चाहो तो पैडिंग दे सकते हो, top 50 pixel, bottom 50 pixel, not border, padding bottom 50 pixel. So ये आपको थोड़ा सा अब मिक्स मैच हो गया, तो बॉर्डर के अंदर बिकॉज कलर मैच हो गया ना, बॉटम मार्जिन 20 पिक्सल, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा ये भी दिखने लग गया। ग्रेट। अब आप इसके ऊपर आई थिंक ठीक है, इतना ही काफ़ी रहेगा। सो इसको मैं यहाँ पे उठा के यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। एंड अब हम लोग हमारे एच वन की बात करते हैं। इसके अंदर इसको ना जो टेक्स्ट है इसको ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं अपर केस में, ट्रांसफॉर्म upper case. And जो हमारा एच थ्री है ना, आप चाहो तो एच थ्री का थोड़ा सा कलर वलर भी ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पे कलर ऐड कर देता हूँ, colour D one nine C and nine seven, ठीक है। और चाहो तो इसकी फॉन्ट वेट भी थोड़ा कम कर सकते हो। फॉन्ट वेट लगा देता हूँ मैं यहाँ पे चार सौ लगा देते हैं, अब थोड़ा ठीक लग रहा है। सो ये रहेगा हमारा डॉट ShopHeaheader के अंदर एच थ्री वाला हेडिंग। एंड सेम हम लोग यहाँ पे लिखेंगे डॉट ShopHeaheader एच वन और इसके अंदर हमें टेक्स्ट ट्रांसफॉर्मेशन अपर केस में करनी थी। नाउ लेट्स सी क्या सब कुछ ठीक चल रहा है। हाँ, अब तक ठीक चल रहा है। अब हम लोग यहाँ पे हमारे लिस्टिंग्स वगैरह बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। सो दिस इतने इस पार्ट के लिए इतना ही, और नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोग इस यहाँ पे इसको दो सेक्शन में डिवाइड करेंगे। इस साइड में फिल्टर रहेंगे और यहाँ पे हम लोग हमारे प्रोडक्ट वगैरह की लिस्टिंग करवाएंगे। So that's all for this part. कुछ आपको कन्फ्यूज़न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, इससे मुझे सपोर्ट मिलती है और मैं और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट होता हूँ। Thank you so much.